आज मैं आपकी दोस्त रश्मी और आज मैं आपसे गुड़ वाइब्स के अवकाड़ो जेंटल किंजिंग फेस्ट फेस्ट के बारे में अपनी पर्सनल एक्स्पिरियंस सेयर करने वाली हूँ यह जैसे कि अब देख रहो यह कुछ इस तरह के बॉटल में आती है इसकी जो कॉंटिटी है वो 150 ml है और यह नो पेरबेन, नो सल्फेट, नो मिनरल, और और क्रुयलिटी फ्री यानि यह किसी जानवर के उपर इसके इसके इस्पेरिमेंट नहीं की गई है यह बिल्कुल यह इसकी प्राइज है और यह यहां पर बताई गई है कि अवोकाडो हमारे स्कीन के लिए क्यों बेनिफीसियल है यहां पर कुछ लिखा वाया वाकाडो भीकाउस वेल अवोकाडो गुड़ वाइप्स, अवोकाडो फॉर्मिंग फेस्वास जंटली क्लींसे इसकीन तो मैं और ज्यादा मैं नहीं पढ़ूँगी मैं मेरी जो अपनी पर्सनल एक्सप्रियंस है मैं उसको आपसे सेर करूँगी और इसमें बताएगे कि कैसे यूज करें और एक चीज और यह आपकों के कॉंट्रेक्ट में बिल्कुल ना आए अगर आपकों में चली भी गई ह गलती से तो उसको चल्दी से पानी डाल कर धोने तो फ्रेंड यह जो फेस्वास है यह बहुत ही मतलब जेंटल है और यह जो है मैं वन टाइम यूज करती हूँ इसले वन अंड़ हाप मन्त से यूज कर रही हूँ मैं सिफ एबनिंग में यूज करती हूँ क्योंकि देचे व्हां नेट्रीशन देते हूए आपके फेस्पर जो एक्स्ट्रा ओईल और गंदगी है वह उसको साफ करने में हिल्प करती है और ताकि जो पूरी तरह साफ हो जाए और सांस ले सके हैं और यह सभी तरह के इसकीन के लिए यह तो तो बिद्वी शीन ड्राइज के लिए नहीं बिलकुल यह ऑड टाइब के इसके के लिए और यह जो है आपके से के इसके करता है औल कंट्रोल करता है इसकी में गलो और सफनिस लाता है जैसा कि मैंने आपको बोला था इसमें इसके इंगरीडरेंट वही अवकाड़ो आइल और अवकाड़ो मिल्क बताया गया है इसमें है और इसके जो है बिल्कुल सौफ्ट और एकदम बहुत ही ग्लो करने लगती है हल्केल के हाथों से मैं इसको इसके फॉर्म को लेकर करके हल्केल के हाथों से अपने फेस को मसाज करती हूँ और पहले आप अपने फेस को थोड़ा सा उंगीला कर लो हल्का सा थप थपा लो उसके बाद ये फॉर्म जो है हाथ में लेकर के और इसको आप अपने फेस पे हल्केल के हाथों से मसाज करो और उसके बाद दोनों हाथों पर पानी मार कर उसको साफ कर लो और ब procure? इसको एकी साफ कर देती है minder nationale ब्राइट गलोइंग और बहुत सब्सक्रापल हो जाती है Savior और यह कुंगे व्यारे व्यासि हैना और आपसी जो भी डल ने सक आघ क्या बोलते हैं हलके फिलके जो दाग धपे हैं वो भी दीरे-दीरे जाना सुरू हो जाएंगी स्कीन को बिल्कुल नेचुरल तरीके से साफ करती है थोड़ी सी भी इरिटेशन नहीं होती है और स्कीन जो है काफी ग्लो करने लगता है मैं तो जब भी मतलब डेली यूज करती हूँ तो मुझे फर्क बिल्कुल समझ में आता है बिल्कुल ड्राइ नहीं करती और इसके पूरी ब्राइट कर देती है इस बात से तो मैं बिल्कुल बेफिकर हो कि इसमें कोई कैमिकल है या कुछ भी है वैसे विए गूड़ वाइथ के सारे प्रोड़क्ट नैचरल ही होते है और अच्छे भी होते है बहुत सार प्रोडक्ट और भी मतलब मैंने मंगवाए है और उसके मैं रिव्यू आपको दूँगी तो यह जो है या फिर अगे ये पंपिंग स्टाइल जो होती है बिल्कुल जेंटल है बहुत ही अच्छे से यह साफ करता है आप जब इसको यूज करना सुन करेंगे तो फिर आपको कोई सावी और फेसवाज सबको बिल्कुल भी पसंद नहीं आएगा बहुत ही जेंटल है और बहुत ही अ फॉर्म बेस में हैं तो बहुत ज़्यादा आपके स्कीन पे हार्श है बिल्कुल भी जेनरल है आप देख रहे हो कि मैंने सिफ लगाया है इसको दोने के बाद मैं आपको अपना अपके अपने हाथ को मैं दिखाती हूँ और मैंने अपने हांड को वास कर लिया है बिल्कुल तो फ्रेंड मैं तो यह होगी कि आप इसको जरूर से बत्राई करें क्योंकि यह आपके फेस को बिल्कुल भी ड्राई नहीं करता और बहुत ही जंटली साफ करते हुए यह आपके मौस्चर को भरकड़ा रखते हुए यह बहुत ही जंटली साफ करता है जिसे स्कीन कpora अच्छा लीज हुए दिखा एंषल करती है जब आपको अदर से बहुत ही अच्छा फील होगा बहुत है अच्छा लगया अपको साफ साफ सुनदर उल्कुल और कांफी हैव्य काफी सॉप्ट हो जाएगी इसकी तो क्योंकि गोड़ वाइज की मुझे ये फंपिंग वाली बॉटल मुझे बहुत ही पसंद है और आप एक बड़ जरू ट्राइ करें और ट्राइ करने के बाद मुझे बताएं कि आपको कैसा लगा यह मेरा अपना पर्सनल एक्सपेरियंस ह और यह काफी अच्छा है मुझे बहुत ही अच्छा लगा आप एक बड़ ट्राइ करके देखो कि आपको कैसा लगता है ट्रिकर प्रिंट आज के लिए बस इतना ही और होप यह वीडियो आपको जरूर पसंद आए और नेक्स्ट वीडियो में मैं बहुत जल्दी मिलते हू ओके बाए टेक्स क्यार वाग गुदे लगता है